Diler Purvanchal में आपका स्वागत है। आज हम आपको इस वीडियो में पूर्वांचल के दबंग ब्लॉक प्रमुख संजय यादव के बारे में आप सभी को बताएंगे। संजय यादव मूल रूप से गाजीपुर जिले के बहरियाबाद थाने के बगई गांव के निवासी हैं। संजय यादव के चाचा दूधनाथ यादव खूंखार अपराधी थे और वह पुलिस मुठभेड़ में मारे जा चुके हैं। उनके मारे जाने के बाद गैंग की कमान संजय यादव ने खुद संभाल ली और अपने बाहुबल और दबंगई के चलते संजय यादव का अपराध की जगत में तूती बोलने लगा था। इसी के चलते पुलिस ने गैंगस्टर संजय यादव के ऊपर पचास हजार रुपये का इनाम भी घोषित किया था और संजय यादव की गिरफ्तारी के बाद से वह पाँच सालों से आजमगढ़ जेल में बंद हैं। अब संजय यादव का पूरा परिवार आजमगढ़ जिले के जहानागंज में अस्थायी रूप से बस गया है। माफिया बनने के बाद संजय यादव ने राजनीति में कदम रखा और इसी के चलते 2015 में संजय यादव बीडीसी का चुनाव जीते। इसके बाद 2016 में माफिया गैंगस्टर संजय यादव जेल में रहकर आजमगढ़ जिले के जहानागंज से निर्विरोध ब्लॉक प्रमुख चुने गए और उन्होंने अपने विरोधियों को अपना ताकत दिखा दिया। संजय यादव के खिलाफ हत्या, लूट जैसे कई आपराधिक मुकदमे भी दर्ज हैं। इसी के चलते क्षेत्र में उनका बड़ा खौफ है और विरोधी उनसे कांपते हैं। गैंगस्टर ब्लॉक प्रमुख संजय यादव पर पूर्व विधायक सर्वेश सिंह सप्पू की हत्या का भी आरोप है। उनके ऊपर कई आरोप लगे हैं और वह इस समय जेल में बंद हैं, लेकिन फिर भी ब्लॉक प्रमुख संजय यादव का खौफ आज भी उनके क्षेत्र में कायम है। ये रहे दोस्तों आजमगढ़ जहानागंज से दबंग ब्लॉक प्रमुख संजय यादव। आपको इनके बारे में ये वीडियो कैसा लगा आप लोग हमें ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे चैनल Diler Purvanchal को सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।